हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel triple C wifi study पर। आप सभी के लिए क्लास रेडी है और आज के इस क्लास में चैप्टर नंबर सेकंड से कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न डिस्कस करेंगे। चैप्टर नंबर सेकंड आपका है इंट्रोडक्शन टू ऑपरेटिंग सिस्टम, जिसका ये पार्ट नंबर वन होगा। नेक्स्ट क्लास कराएंगे जिसमें हम आपको पार्ट नंबर सेकंड देंगे, ठीक है। और आप सभी को बता दें ट्रिपल सी एग्जाम की डेट भी कंफर्म हो चुकी है। अब आप सभी के जो एग्जाम है वो अट्ठारह अगस्त से शुरू हो जाएंगे, ठीक है, और ये आपके अट्ठाईस अगस्त तक चलेंगे। अट्ठारह अगस्त से आपके एग्जाम शुरू होंगे और अट्ठाईस अगस्त तक चलेंगे। आपके जो प्रवेश पत्र हैं वो दस अगस्त के बाद आ जाएंगे, ठीक है, ध्यान रखना है। और इसमें एग्जाम किसके किसके होंगे, तो जिन बच्चों ने अपना फॉर्म फरवरी से लेकर के जून तक किया था, ठीक है, फरवरी से लेकर के जून के बीच में जिन बच्चों ने अपना ट्रिपल सी का फॉर्म अप्लाई किया था उन सभी के एग्जाम अट्ठारह से लेकर के अट्ठाईस अगस्त तक चलेंगे। या आप कह सकते हैं कि जिनका एग्जाम अप्रैल में होना था, ठीक है, या फिर मई में होना था, जून में होना था या अगस्त में होना था, उन सभी का एग्जाम अब अट्ठारह से लेकर के अट्ठाईस के बीच में कराया जाएगा। पर सभी साथी जो लाइव आ चुके हैं भाई, शेयर कर दो क्लास को, और आप सब लोग अब मेहनत से लग जाओ अपनी तैयारी के लिए, ताकि आप लोग एक अच्छी ग्रेड से पास हो सकें। एक बार हम उन बच्चों को सिलेबस समझा देते हैं जो U P P C L T G two exam की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि हमारे बहुत सारे साथी ऐसे हैं जो U P P C L T G two exam की तैयारी कर रहे हैं। तो थोड़ा सा एक बार सिलेबस समझ लेते हैं, उसके बाद अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर अगर आप कंप्यूटर का सिलेबस देखेंगे कि आपके एग्जाम में जो टीजी टू एग्जाम आप देंगे उसमें जो कंप्यूटर के क्वेश्चन आएंगे वो किस लेवल के आएंगे और उसमें क्या क्या आएगा। तो देखो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये नोटिफिकेशन दिया गया है। तो इसमें आपका जो एग्जाम होता है वो दो भागों में होता है। जो प्रथम भाग होता है उसमें कंप्यूटर के क्वेश्चन आते हैं U P P C L T G two exam में, ठीक है। जो प्रथम भाग की लिखित परीक्षा होती है वो नाइलेट ट्रिपल सी स्तर का कंप्यूटर ज्ञान से संबंधित इसमें वस्तुनिष्ठ प्रकार का प्रश्न पत्र होता है। तो आप मान के चलिए कि यहाँ पर जो आपका पेपर होगा वो नाइलेट का जो ट्रिपल सी लेवल का, जो ट्रिपल सी स्तर का कंप्यूटर ज्ञान होता है वहीं से सारे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, जिसमें पचास प्रश्न होते हैं और एक जो प्रश्न होता है वो एक अंक का होता है और अधिकतम पचास अंक होते हैं। तो टोटल आपके पचास प्रश्न होते हैं, पचास अंकों के होते हैं। टोटल उसमें अंक कितने होते हैं, पचास होते हैं। इसमें आपकी माइनस मार्किंग होती है, तो एक बटे चार इसमें माइनस मार्किंग होती है। अगर आप गलत करेंगे तो आपका जो माइनस मार्किंग होगी उसमें जुड़ जाएगी, ओके। तो ये आप कह सकते हैं कि जो आपका सिलेबस है वो टोटल ट्रिपल सी एग्जाम का सिलेबस है। ट्रिपल सी का जो सिलेबस है आप उसको अगर कंप्लीट करते हैं तो आप अगर U P P C L T G two exam की परीक्षा देते हैं तो वहां पर आप अच्छे से अपना एग्जाम कर पाएंगे। यहाँ पे साफ साफ दे दिया गया है कि ट्रिपल सी जो नाइलेट है उसके स्तर का, ठीक है, ट्रिपल सी स्तर का आप कंप्यूटर ज्ञान आपको हासिल करना है और उसी से सारे क्वेश्चन आपको वहां पर मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद अगर आप पार्ट नंबर सेकेंड पे जाएंगे तो उसके बाद पार्ट सेकेंड आप एक बार यहाँ पे देख सकते हैं, पार्ट सेकेंड भी हम आपको बता देते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो देखिए सामान्य हिंदी, ठीक है, सामान्य अध्ययन एवं तार्किक ज्ञान जिसमें बीस प्रश्न होते हैं, बीस अंक का होता है। सामान्य हिंदी हाई स्कूल सामान्य स्तर जिसमें पंद्रह प्रश्न होते हैं, पंद्रह अंक का होता है। सामान्य अंग्रेजी जिसमें पंद्रह प्रश्न होते हैं और पंद्रह अंक का होता है। तकनीकी विषय ज्ञान जिसमें एक सौ पचास प्रश्न होते हैं और एक सौ पचास अंक का होता है। टोटल ये दो सौ अंक का होता है। लेकिन हमें कंप्यूटर से मतलब था, ताकि हमने आपको बता दिया कि कंप्यूटर में जो क्वेश्चन आते हैं वो किस लेवल के आते हैं और कैसे कैसे आते हैं, है ना। इसके बाद भी अगर लगेगा तो आपके लिए हम स्पेशल अलग से क्लास देंगे UPPCL वालों के लिए, आप लोग बिल्कुल भी चिंता ना करें। अभी जो सीरीज चल रही है आप उसी को फॉलो करें। चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास। तो आज का सबसे पहला प्रश्न अब आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, आपको जवाब करना है पहले क्वेश्चन का। चलिए क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर। आपसे पूछा है शॉर्टकट आइकन के संबंध में इनमें से कौन सा सही है, बताइए। शॉर्टकट आइकन के संबंध में इनमें कौन सा सही है, इसमें से कौन सा राइट आंसर हो जाएगा, आपको कमेंट बॉक्स में आंसर करना है। तो यहां पर आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। शॉर्टकट को शॉर्टकट विजार्ड के द्वारा बनाया जा सकता है। देखिए शॉर्टकट आइकन के संबंध में कौन सा कथन सही है। पहला है शॉर्टकट को ड्रैगिंग एंड ड्रॉपिंग द्वारा बनाया जा सकता है। दूसरा है शॉर्टकट को शॉर्टकट विजार्ड के द्वारा बनाया जा सकता है। तीसरा है दोनों और अगला है कोई नहीं। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, शॉर्टकट को शॉर्टकट विजार्ड के द्वारा बनाया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड में आपसे पूछा है ऑपरेटिंग सिस्टम का अर्थ है। अब आपको बताना है ऑपरेटिंग सिस्टम का अर्थ क्या होता है। ऑप्शन में दिया है प्रोग्राम्स का सेट जो कंप्यूटर की वर्किंग को कंट्रोल करता है, या फिर एक कंप्यूटर ऑपरेट करने के काम का तरीका, हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में बदलना, या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन करेक्ट है, प्रोग्राम्स का सेट होता है जो कंप्यूटर की वर्किंग को कंट्रोल करता है। ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, जो कंप्यूटर को ऑपरेट करने का काम करता है, उसे चलाने का काम करता है। तो ये प्रोग्राम्स का एक सेट होता है, ठीक है, और ये कंप्यूटर की वर्किंग को कंट्रोल करता है, ठीक है, उसके सारे कार्यों को कंट्रोल करने का काम करता है। तो पहला ऑप्शन यहाँ पे आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड, अब आपसे पूछा है डेस्कटॉप पर जाने के लिए शॉर्टकट कुंजी निम्न में से कौन सी है। अगर आप डेस्कटॉप पर जाना चाहते हैं तो कौन सी शॉर्टकट की आपको प्रेस करनी होगी, बताइए। विंडो की के साथ ई, विंडो की के साथ डी, विंडो की के साथ सी, या फिर इसमें से कोई नहीं। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगर आप किसी भी विंडो पर हैं और अगर आप जाना चाहते हैं सीधे आप डेस्कटॉप पर, तो आपको केवल विंडो की दबाना है और साथ में डी दबाना है। विंडो की के साथ आप डी दबा देंगे तो सीधे आप डेस्कटॉप पर पहुंच जाएंगे, ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है विंडोज में निम्न में से कौन सी माउस तकनीक का प्रयोग नहीं होता है, लिफ्टिंग, ड्रैगिंग, डबल क्लिकिंग या क्लिकिंग। तो विंडोज में निम्न में से कौन सी माउस तकनीक का इस्तेमाल नहीं होता है, ये आपको बताना है।
तो सही जवाब हो जाएगा पहला ऑप्शन आपका लिफ्टिंग, क्योंकि भाई ड्रैगिंग का भी इस्तेमाल होता है, डबल क्लिक भी करते हैं आप और क्लिक भी करते हैं, लेकिन लिफ्टिंग का कोई भी इस्तेमाल नहीं होता है, इसलिए ऑप्शन पहला राइट है। अब पूछा है किसी सेलेक्टेड ऑब्जेक्ट को बिना रिसाइकल बिन में भेजे परमानेंट डिलीट करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की इस्तेमाल करते हैं। अगर आपने किसी भी ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट किया है और अब आपको आ, उसे डिलीट करना है और डिलीट करना आप ये चाहते हैं कि वो सीधे डिलीट हो जाए, मींस परमानेंट डिलीट हो जाए, वो रिसाइकल बिन में ना पहुंचे, तो आप कैसे उसे डिलीट करेंगे? कंट्रोल के साथ डेल बटन दबाएंगे, शिफ्ट के साथ डेल प्रेस करेंगे, शिफ्ट कंट्रोल और डेल प्रेस करेंगे, या इसमें से कोई नहीं। चलिए भाई कौन सा आंसर यहाँ पे करेक्ट होगा, आप लोग जल्दी से अपना जवाब भेजिए क्या हो जाएगा। और सभी साथी क्लास को भाई शेयर कर दें, ठीक है, तो सभी साथी एक बार शेयर कर दें और लाइक नहीं किया है तो सभी लोग भाई लाइक कर देना क्लास को। <clears throat> तो यहाँ पे बताइए कौन सा राइट आंसर होगा। ऑप्शन बी, शिफ्ट के साथ डेल प्रेस करना है। ध्यान रखना है जब भी आप किसी भी फाइल को डिलीट कर रहे हो, अगर आप ये चाहते हैं कि रिसाइकल बिन में ना जाए, परमानेंट डिलीट हो जाए आपके कंप्यूटर से, तो आपको शिफ्ट प्रेस कर लेना है और फिर डिलीट कर देना है, ठीक है। शिफ्ट के साथ डिलीट आप कर देंगे तो वो परमानेंट डिलीट हो जाएगी। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है विंडोज प्लस एल शॉर्टकट का इस्तेमाल होता है। आप जब विंडोज के साथ में एल दबाते हैं तो ये जो शॉर्टकट की होता है इसका क्या यूज होता है? विंडो के साथ एल डेस्कटॉप लॉक करने के लिए होता है, चुने हुए आइटम को कॉपी करने के लिए होता है, चुने हुए आइटम को शॉर्टकट बनाने के लिए होता है, या फिर नन ऑफ these. तो ध्यान रखना है इसमें पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगर आप विंडो की के साथ में एल प्रेस कर देते हैं तो आपका डेस्कटॉप जो है वो लॉक हो जाएगा। मीन्स इसे डेस्कटॉप को लॉक करने के लिए हम विंडो की के साथ में एल प्रेस कर सकते हैं। अगर आप अपने कंप्यूटर को लॉक करना चाहते हैं, उसकी विंडो को लॉक करना चाहते हैं, तो सिंपल सा आप विंडो दबा दीजिए और एल प्रेस कर दीजिए, बस आपका जो सिस्टम होगा वो लॉक हो जाएगा, ठीक है। तो पहला ऑप्शन यहाँ पे राइट है। अगला क्वेश्चन पूछा है स्टार्ट मेनू ओपन करने का शॉर्टकट की क्या होता है। आप अगर स्टार्ट मेनू को ओपन करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या शॉर्टकट की आप यूज करते हैं? तो यहाँ पर पहला ऑप्शन करेक्ट होगा, आपको केवल विंडो लोगो प्रेस करना है। जैसे ही आप विंडो लोगो प्रेस कर, करते हैं तो आपका जो स्टार्ट मेनू है वो आप ओपन हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं स्टार्ट मेनू यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो केवल आपको क्या करना है, विंडो लोगो की प्रेस कर देना है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, और यहाँ पे आपसे पूछा है विंडोज में खुले प्रोग्राम्स के बीच में एक दूसरे पर जाने के लिए निम्न में से कौन सी की इस्तेमाल होती है। अगर आपके विंडो में दो से तीन प्रोग्राम ओपन हैं, आपने क्या किया, दो से तीन प्रोग्राम को ओपन कर रखा है, अलग अलग प्रोग्राम आपके ओपन हैं और आप एक विंडो पर काम कर रहे हैं, एक विंडो पे आप काम कर रहे हैं, और अगर आप सेकेंड विंडो पे जाना चाहते हैं, थर्ड पर जाना चाहते हैं तो कैसे जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर वही चार ऑप्शन दिए गए, इसमें से कौन सा करेक्ट हो जाएगा ये आपको बताना है।
एक से दूसरे पर जाना चाहते हैं, दूसरे से तीसरे पर जाना चाहते हैं, तो इसके लिए क्या शॉर्टकट की होती है, आपको आंसर करना है। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन हो जाएगा आपको अल्ट के साथ टैब प्रेस करना है। अल्ट के साथ में आप टैब प्रेस करेंगे, जब टैब को दबाएंगे तो आप नेक्स्ट विंडो पर जाएंगे, फिर टैब प्रेस करेंगे फिर से अगली विंडो पे जाएंगे, फिर टैब प्रेस करेंगे फिर से आप अगले विंडो पे जाएंगे। तो आपको क्या करना है, अल्ट दबा लेना है, जो अल्टर की होती है आपके कीबोर्ड में उसको प्रेस कर लेना है और आप टैब को प्रेस करते रहेंगे तो आप अपना जो एक विंडो है उससे दूसरे विंडो पर चले जाएंगे। किसी विंडोज एप्लीकेशन में सबसे ऊपर कौन सा बार होता है? किसी भी विंडो एप्लीकेशन में जो सबसे ऊपर एक पट्टी होती है, एक स्ट्रिप होती है, वो क्या होती है? टाइटल बार होती है, मेनू बार होती है, स्टेटस बार होती है या फिर टास्क बार होती है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? Title bar. किसी भी विंडोज एप्लीकेशन में जो सबसे ऊपर पट्टी होती है, जो सबसे ऊपर एक बार होती है, उसे कहते हैं टाइटल बार, जहां पर डॉक्यूमेंट का टाइटल होता है। ठीक है। और अगला क्वेश्चन पूछा है, मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम में एक से अधिक प्रोग्राम एक साथ चल सकते हैं, क्या होगा इसका सही जवाब बताइए। तो बिल्कुल चल सकते हैं, यहाँ पे पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ये क्वेश्चन आपका ट्रू हो जाएगा। ठीक है, मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम में एक से अधिक प्रोग्राम एक साथ चल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है, फोल्डर व फाइलों के प्रबंधन में किसका प्रयोग होता है? फोल्डर व फाइलों के प्रबंधन में किसका प्रयोग होता है बताइए। तो सही जवाब यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, विंडो एक्सप्लोरर। ठीक है, ध्यान रखना है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। फोल्डर व फाइलों को प्रबंधन के लिए, ठीक है, फोल्डर व फाइलों के प्रबंधन के लिए किसका इस्तेमाल होता है? विंडो एक्सप्लोरर का इस्तेमाल होता है। ओके, ध्यान रखना है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, विंडोज शट डाउन विकल्प पॉपअप करने के लिए शॉर्टकट कुंजी है। तो विंडोज शट डाउन विकल्प पॉपअप करने के लिए कौन सी शॉर्टकट कुंजी है? तो आपको कंट्रोल एफ फोर प्रेस करना है। जैसे ही आप कंट्रोल एफ फोर प्रेस करेंगे तो विंडोज शट डाउन विकल्प का पॉपअप ओपन हो जाएगा और विंडो को आप शट डाउन भी कर सकते हैं। तो पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा है, विंडोज टेन पर निम्न में से किसका स्वामित्व है? ठीक है, विंडोज टेन पर निम्न में से किसका स्वामित्व है? आई बी एम, माइक्रोसॉफ्ट, एप्पल या इंटेल। तो करेक्ट आंसर यहां पर हो जाएगा ऑप्शन बी, माइक्रोसॉफ्ट का। ध्यान रखना है, विंडोज टेन किसका है? माइक्रोसॉफ्ट का है। ठीक है, तो आप कह सकते हैं कि विंडोज टेन पर किसका स्वामित्व है? माइक्रोसॉफ्ट का है। अगला क्वेश्चन पूछा है, उबंटू एक free open source operating system है। ट्रू एंड फॉल्स में जवाब करना है। उबंटू एक free open source operating system है।
तो बिल्कुल सही है, पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा आपका, ये ऑप्शन आपका ट्रू होगा। और अगला क्वेश्चन पूछा है, निम्न में किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग रन प्रोग्राम विंडो ओपन करने में होता है? तो बताइए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग रन प्रोग्राम को ओपन करने के लिए होता है? अगर आप रन प्रोग्राम को ओपन करना चाहते हैं तो आप कौन सी शॉर्टकट की प्रेस करते हैं? Control R, alt R, window key के साथ आर या कंट्रोल शिफ्ट और आर। तो यहाँ पर आपको प्रेस करना होता है विंडो की के साथ में आर। जैसे ही आप विंडो की दबाते हैं और आर प्रेस कर सकते करते हैं तो क्या होता है, एक रन प्रोग्राम विंडो ओपन हो जाता है। ओके, तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, और यहाँ पर आपसे पूछा है निम्न में किस मोड में कंप्यूटर सीमित कार्य क्षमताओं के साथ चलता है? ठीक है, किस मोड में कंप्यूटर सीमित कार्य क्षमताओं के साथ चलता है? सेफ मोड में, प्राइवेट मोड में, पब्लिक मोड में या प्रोटेक्ट मोड में? तो सही जवाब यहां पर आपका क्या होगा, आप सभी को आंसर करना है कमेंट बॉक्स में, जल्दी से भाई सभी लोग आंसर भेजो। तो यहां पर हो जाएगा पहला ऑप्शन राइट आपका सेफ मोड में। विंडोज टास्क मैनेजर दिखाने के लिए कौन सी शॉर्टकट कुंजी इस्तेमाल करते हैं? विंडोज टास्क मैनेजर दिखाने के लिए कौन सी शॉर्टकट की आपको प्रेस करनी है? तो ध्यान रखना है विंडोज टास्क मैनेजर को दिखाने के लिए आपको कौन सी शॉर्टकट की प्रेस करनी है? ऑप्शन बी कंट्रोल अल्ट और डेल। कंट्रोल अल्ट और डेल आप प्रेस करेंगे। अगला क्वेश्चन पूछा है निम्न में कौन सा विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का सही संस्करण नहीं है? बताइए, विंडोज एक्सपी, विंडोज दो हज़ार उन्नीस, विंडोज एट, विंडोज सेवन। कौन सा विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का सही संस्करण नहीं है? तो यहाँ पर विंडोज एक्सपी भी सही है, विंडोज एट और सेवन भी सही है, विंडोज आपका दो हज़ार उन्नीस नहीं सही है, गलत है। ओके, तो ऑप्शन बी आपका सही है। अगला क्वेश्चन पूछा है निम्न में कौन सा एक फ्रीवेयर है? अब आपको बताना है कौन सा एक फ्रीवेयर है। तो यहां पर हो जाएगा option number B, Adobe Acrobat Reader जो है वो आपका एक फ्रीवेयर है, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट है। अगला क्वेश्चन पूछा है डिस्क की सभी सामग्रियों को मिटाने की प्रक्रिया को कहा जाता है। अगर आप डिस्क की सभी सामग्री को मिटा देते हैं तो उसको क्या कहते हैं, उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? वाइपिंग, रिमूविंग, फॉर्मेटिंग या क्लीनिंग।
तो उसको कहते हैं फॉर्मेटिंग। अगर आप डिस्क की सभी सामग्री को मिटा देते हैं तो उसको कहते हैं फॉर्मेट करना, यानी कि फॉर्मेटिंग, ठीक है, आप फॉर्मेट कर देते हैं उसको। अगला क्वेश्चन पूछा है जी यू आई का पूरा नाम, graphical user interface, graphically user interface, group user interface या इसमें से कोई नहीं। तो जी यू आई का फुल फॉर्म आपको बताना है क्या होता है। तो इसका मतलब होता है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। यहाँ पे पहला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। और अगला क्वेश्चन पूछा है निम्न में कौन सा एक प्रोप्राइटरी ऑपरेटिंग सिस्टम है? कौन सा एक प्रोप्राइटरी ऑपरेटिंग सिस्टम है बताइए। React O S, Ubuntu, free B S D या विंडोज सेवन। तो यहां पर है option number D, Windows seven एक प्रोप्राइटरी ऑपरेटिंग सिस्टम है, ध्यान रखना है। तो डी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन पूछा है निम्न में कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? ठीक है, तो कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है ये आपको बताना है। अपाचे, एंड्रॉइड, लिनक्स या विंडोज। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? अपाचे। ध्यान रखना है अपाचे क्या है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है आपका, एक वेब सर्वर प्रोग्राम है। क्या है? एक वेब सर्वर प्रोग्राम है, ठीक है। तो यहां पर आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर पहला करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा है प्रोग्राम की गति को बढ़ाने के लिए उपयोग की जाने वाली यूटिलिटी को कहा जाता है। प्रोग्राम की गति को बढ़ाने के लिए उपयोग की जाने वाली यूटिलिटी को कहा जाता है, क्या हो जाएगा आपका सही जवाब? Disk defragmenter, disk cleanup, disk formatter, none of these. Program की गति को बढ़ाने के लिए उपयोग की जाने वाली यूटिलिटी को कहा जाता है डिस्क डिफ्रेगमेंटर। तो पहला ऑप्शन यहाँ पे आपका सही होगा। जो आपका डिस्क फ्रेगमेंटर होता है यह एक सिस्टम टूल है, इसकी सहायता से डिस्क को डिफ्रेगमेंट करते हैं, अर्थात डिस्क में जो फैली फाइल्स होती हैं उनको व्यवस्थित किया जाता है, ठीक है, जिससे कंप्यूटर की स्पीड तेज हो जाती है, ध्यान रखना है। तो ये क्या है, एक प्रकार का डिस्क फ्रेगमेंटर एक टूल है जिसकी मदद से जो डिस्क में फैली हुई फाइलें होती हैं उनको व्यवस्थित किया जाता है, जिससे आपके कंप्यूटर की स्पीड जो है वो बढ़ जाती है, तेज हो जाती है, ठीक है। चलिए पच्चीस में आपको बताना है खुली हुई किसी एप्लीकेशन की विंडो को बाईं ओर ले जाने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग करते हैं। अगर कोई भी एप्लीकेशन के विंडो ओपन है और उस विंडो को आप अपनी विंडो में बाईं तरफ यानी कि लेफ्ट साइड में उसको ले जाना चाहते हैं, ठीक है, लेफ्ट साइड में ले जाने के लिए आपकी कौन सी शॉर्टकट की आप प्रेस करेंगे? तो इसके लिए आपको विंडो लोगो दबाना होगा, साथ में लेफ्ट एरो प्रेस करना होगा। विंडो लोगो के साथ में अगर आप जो आपके एरो होते हैं तो लेफ्ट एरो प्रेस करेंगे तो लेफ्ट साइड में आएगी, राइट एरो प्रेस करेंगे तो राइट साइड में आएगी, ठीक है। और अगर आप टॉप एरो प्रेस करते हैं तो आप विंडो को बड़ा कर सकते हैं और आप डाउन एरो को प्रेस करते हैं तो विंडो को छोटा कर सकते हैं, ध्यान रखना है।
अगला क्वेश्चन पूछा है, निम्न में से हार्ड बूट का सही कथन है। हार्ड बूट का सही कथन क्या होगा? जब सॉफ्टवेयर यूजर के निर्देशों का उत्तर नहीं देते हैं तब कंप्यूटर को मैनुअल रूप से दोबारा शुरू करना हार्ड बूट कहलाता है, या कंप्यूटर की पावर सप्लाई बंद करके दोबारा शुरू करते हैं तब हार्ड बूट कहलाता है, या कंप्यूटर की कीबोर्ड की मदद से रिबूट करना हार्ड बूट कहलाता है, या इसमें से कोई नहीं। तो हार्ड बूट किसे कहते हैं? जब सॉफ्टवेयर यूजर के निर्देशों का उत्तर नहीं देते हैं तब कंप्यूटर को मैनुअल रूप से दोबारा शुरू करना हार्ड बूट कहलाता है। तो पहला ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाएगा, ठीक है। और अगला क्वेश्चन पूछा है, टास्क बार को लॉक करने के लिए, टास्क बार को लॉक करने के लिए आप क्या करेंगे? टास्क बार पर राइट क्लिक करेंगे, कंट्रोल पैनल में जाएंगे, कंट्रोल के साथ एल प्रेस करेंगे, या इसमें से कोई नहीं। तो इसमें से कौन सा राइट आंसर हो जाए? अगर आप टास्क बार को लॉक करना चाहते हैं तो उसके लिए आप क्या करेंगे? तो यहां पर आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, ठीक है। टास्क बार पर आपको राइट क्लिक करना है। जब आप टास्क बार पर राइट क्लिक करेंगे, ठीक है, राइट क्लिक करेंगे तो वहां पर कुछ ऑप्शन आएंगे, तो वहां से आप अपनी टास्क बार को लॉक कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा है, ऑपरेटिंग सिस्टम का मुख्य कार्य बूटिंग प्रक्रिया को करना है। जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है उसका मेन कार्य क्या है? बूटिंग प्रक्रिया को करना है, ऐसा क्वेश्चन में दिया गया है। अब आपको आंसर करना है क्या ये सही है या गलत है। तो ये हो जाएगा फॉल्स, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा है, एम एस पेंट का प्रयोग करने के लिए डेस्कटॉप बैकग्राउंड बदला जा सकता है। यहाँ पे ये दिया गया है कि एम एस पेंट का प्रयोग करके डेस्कटॉप बैकग्राउंड बदला जा सकता है। अगर आप डेस्कटॉप बैकग्राउंड को बदलना चाहते हैं तो इसके लिए आप एम एस पेंट का प्रयोग कर सकते हैं। तो बिल्कुल कर सकते हैं, आप एम एस पेंट में जाकर के भी डेस्कटॉप का जो बैकग्राउंड है उसको आप चेंज कर सकते हैं। वहां पर कोई भी आपको इमेज बना लेनी है एम एस पेंट में और उसको सेट कर देना है एज ए डेस्कटॉप बैकग्राउंड, ठीक है। तो ये बिल्कुल करेक्ट है, पहला ऑप्शन यहाँ पे आपका राइट है। अगला क्वेश्चन पूछा है, कंट्रोल बस कंप्यूटर के किसी एक घटक से दूसरे घटक तक विभिन्न कमांड या कंट्रोल सिग्नल प्रसारित करता है। जो कंट्रोल बस होता है वो कंप्यूटर के किसी एक घटक से दूसरे घटक तक विभिन्न कमांड या कंट्रोल सिग्नल प्रसारित करता है। क्या ये सही है या गलत है? तो बिल्कुल सही है, यहाँ पे पहला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ये क्वेश्चन आपका ट्रू हो जाएगा, ठीक है। तो आज की क्लास बस यहीं तक, उम्मीद करता हूँ क्लास सभी को पसंद आई होगी। क्लास अच्छी लगी उसको लाइक करना, शेयर करना, ठीक है। और जो भी साथी चैनल पर नए हो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन कर लेना ताकि आप सभी को टाइम टू टाइम पर नोटिफिकेशन क्लास के मिलते रहें, ठीक है। और आप ट्रिपल सी एग्जाम के लिए अगर मॉक टेस्ट देना चाहती हैं तो आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ढेर सारे मॉक टेस्ट हिंदी और इंग्लिश में मिल जाएंगे। साथ ही साथ आप यहाँ से इंपॉर्टेंट पी डी एफ डाउनलोड कर सकते हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर भी पढ़ सकते हैं। Thanks for watching, thank you, good night.